कई बार आधी रात को गली या सडक पर कुट्टे शोर मचाने लगते हैं। कभी ये भौंकते हैं, तो कई बार इनके रोने जैसी आवाजें आती हैं। बहुत से लोग तो इसे अप्शगुन भी मानते हैं। कुट्टों के भौंकने की आवाज इतनी तीक्षन होती है कि ये सोने नहीं देती है। अगर ये पास में ही होते हैं, तो इनके भौंकने की आवाज कानों में चुबती है। अपने देश में कुट्टे के रोने को कई तरह के अपशगुनों से जोड़ कर देखा जाता है लेकिन आज हम आपको इसके पीछे की वैग्यानिक वजह बताएंगे भूत को देखते हैं तो भौकने लगते हैं ये तो थी अंधविश्वास और लोक मान्यताओं की बात लेकिन इस मामले में विध्यान का अपना अलगमत है वैग्यानिक इन बातों पर भरोसा नहीं करते हैं उनका मानना है कि कुट्टों का रात को भौकना इनसानों को अपनी और आकरशित करने का एक तरीका है नए इलाके में आने पर भी रोते हैं कुट्टे कुछ स्टडीज बताती हैं कि जब भी कुट्टे अपने पुराने इलाके को छोड़ कर किसी नए इलाके में आते हैं या भटक जाते हैं तो वो भी इंसानों की तरह दुखी होते हैं इसी दुख में वो रात को रोना शुरू कर देते हैं आधी रात में अक्सर वो अपने परिवार से बिछडने की वजह से रोते हैं खास तोर पर अगर कुट्टा पहले किसी घर में पला हुआ होता है तो उसका दर्द और भी बढ़ जाता है इसके अलावा चोट लगने पर या फिर तबियत ठीक ना होने पर भी कुट्टे रात में रोना शुरू कर देते हैं साथ ही जब कोई दूसरे इलाके का कुट्टा उनके एरिया में आने की कोशिश करता है तो वो इस बात को लेकर भी रोना शुरू कर देते हैं इस प्रकार वो चिला कर अपने बाकी साथियों को अलर्ट करते हैं उम्र बढ़ने के साथ साथ कुट्टे डरने लगते हैं इस डर की वजह से वो रात में अकेलापन महसूस करते हैं जिसके कारण वो रोना शुरू कर देते हैं, हो सकता है कि कुट्टों का कोई साथ ही दुनिया से चला गया हो, जिसका दुख वो रात में रोकर जाहिर करते हैं.